नमस्कार कोई किंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि फेस्बुक लाइट पर पेज को पिन कैसे करते हैं तो इस वीडियो को देखते रहे तो चलिए सुरू करते हैं तो Facebook Lite पर page को पिंग करने के लिए सबसे पहले आपको अपने phone में Facebook Lite को open करना है तो चलिए Facebook Lite को open करते हैं open करने के बाद उपर में आपको एक 3 line का option दिखेगा अब आपको इस पर click करना है क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक Page Edge का Option मिलेगा, अब आपको Page Edge का Option पे जाना है, जाने के बाद यहाँ पर आपका जो भी Facebook Page होगा वह दिख जाएगा, अब आपको बता दे कि Facebook Page को PIN करने से क्या होता है, अगर आपके Facebook Light में बहुत सरा Page है और आप किसी भी Page को PIN करते तो वाप page है जो उपर में top पर show करने लगेगा, सबसे उपर में दिखाएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि इस page को हमको pin करना है, हमको उपर में लाना है, तो pin करने के लिए आपको जिस भी page को pin करना है, उस पे click करना है, क्लिक करने के बाद अब आपको करना क्या है कि ऊपर में आपको एक settings का option दिखेगा अब आपको यहाँ पर जाना है जाने के बाद आपको general settings पर जाना है यहाँ पर आने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर जो भी मेरा facebook page का नाम है सो कर रहा है और यहां पर पिन का option दिख रहा है अब आपको facebook page को pin करने के लिए यहां पर जो pin का option दिख रहा है आपको इस पर click करना है click करने के बाद अब आपको करना क्या है कि यहां से back आना है back आने के बाद अब आपको यहां पर pages के option पर click करना है किलिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जिस भी पेज को पिन किया है और टॉप पर सोखा रहा है तो इस तरह से आप फेस्बुक लाइक पर पेज को पिन कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब करें धन्यवाद